Hello friends, तो आज हम बात करने वाले हैं अपने class 7th के chapter number 4 air के बारे में जी हाँ हम part 1 में already काफी कुछ बढ़ चोके हैं कि किस तरह से global warming, greenhouse effect किस किस से हमारी atmosphere की gases बनी वी होती है, atmosphere बनावा होता है atmosphere की layer क्या क्या होती है, उनके क्या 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 काम होते है weather और climate का difference देखा, temperature क्या होता है, यह देखा napping के कैसे हमने यह देखा, अब हम देखने वाले हवा कैसे pressure डालती है मैंने आपको बताया था last video में, कि like हवा को हम नापते हैं barometer से लेकिन यह pressure होता क्या है, ठीक है, यह देखेंगे, तो चलिए, देखते हैं आगे अब मैंने एक बात करी थे, air pressure की, अब यह air pressure क्या होता है देखो, मज़े की बात यह है, कि इस टाइम अगर मैं बैठी हूँ, ठीक है, आप कहीं बैठे हो, ठीक है हमारी body पे pressure लग रहा है, हवा के द्वारा, ठीक है, लगातार हमारे उपर pressure लग रहा है ठीक है, लेकिन हमें feel क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि हमारी body भी equal pressure लगा दिया है ठीक है, अगर आ रहा है, तो हम दे भी रहे हैं, तो इसलिए के वह रहा है, balance बना रहा है ठीक है, अगर किसी एकाभी pressure जादे होगा, तो वह overcome कर जाएगा उस चीज को, मालो कि जब बहुते हवा चलती है, तो हमें लगता है वह स्चाइटैस होते हैं फंट सबते हैं、 तो सब जाते हैं, तो सब पर सब अटाफेีर बहुते है, तो आर प्लस TAC बढहर दियर, यह डाप, इन फिरम सब फो क्या क्राफेर बहुते है वह ज को कोश्टियूम पहने है इसलिया वह पेंटे किट औरहिए पेंटें उनके किट ना पहना हों से हमारी dena phone 7 फेले मुण्पंटो ένα keyword जो हमारी से इसलिभड प्रेशर लगा आ झा चलिवाड बॉडिया सब्सक्राइब मम एर भाडि प्रेस्ट पहन के जाते हैं हमारे एक्हाना अगर श्फेशसूट ना पहने तो यह इस निए धर और सपट जाएंगी क्यों क्योंकि बॉड़ी में प्रेशर जाएगा और एटमस्वेर में प्रेशर है नहीं तो क्या होगा यह वाला प्रेशर एक्षील कर जाएगा इंक्रिज ओजाएग और हम मढद जयugo यही ही धर बट करता है करने थे प्रेसर हैं यह तो प्रेशन घरे कि करते हैं अब ऑप छोले हैं मुझे लगता है अब यह करे हुँआ अभी मैंने आपकोह बताया था जैसे उपट जाते हैं ठीक है अब उपट कैसे जाते है हीट बड़ी जमीन पे नीचे वाली गैस उपट जाते है उपट के उपट तो यह ब्लड के अंदर क्या चलता रहता है कि भाई मतलब उसे एक्जर्ट रहने का कोई रास्ता बता दो बस जल्दी से क्योंकि उपड़ से प्रेशर आने रहा ठीक है यह तो प्रेशर लगाएगा यह तो प्रिवेल हो जाएगी वो चीज़ें तो नोस से ब्लड आने लगता है ब्लड माउंटेन भीक्राइख है तो जैसे आप उचा बढ़ होगे प्रेशर कम हो जाएगा प्रेशर क्यों क्यों आप को पता है क्योंकि उपर नीचे से जो हवा है वो पर जाती है ठीक है हलकी होकर के ठीक हमें समझ में आ गया है इसके अलावा जो एक तो वर्टिकल होग कि जो हमारी हवा है वो क्या गरी ऊपर चड़ेंगे जैसे आपने साथ क्या होता है वाटर की मॉलेकूल हिमिडिटी लेके चलती है हवा में पानी की बुन्दे तो रहती है तो क्या हुआ टेमपरेचर बढ़ता जा रहा है ठीक है नीचे की हवा उपड़ जाती जा रही है तो सारी हवा कैंदी नीचे भวाइन ने लीजा गई वाइने कंवाइन लाट मोच प कहते हैं दिधी के रही कहते हैं आ सीके सब्सक्राओ के सारी वाइन टो सेफिके नजवा फुला स्लीकुन की वुल्र तो क्लाओ कि वहा दिकूकर का जाए यह अनौ यह जारी तो तो क्यों हो गी कि आप यहे चल रहाई है कि जादे त्हेम्प्रेश बता दिया यह की नुग पर प्रेश्र बना जाए कि जनी अकल है हवा में कि मुझे कहा जाना चाहिए यह निया कि यह की सीट पर लड़ना है अब यह मैं आपको बता चुकिए है एस्ट्रोनॉट वाला कि जो प्रोटेक्टिव से इस पेस सूट पहनते हैं इस वज़े से नहीं तो ब्लड वेजल फट जाएंगी हवा हमने देखी कि हवा का मुवमेंट होता है आप उसे विंड कहते हो ठीक है आपने विंड कह दी इस विंड से कभी कभी विंड इतनी ज्यादा हो जाती है कि कभी कभी तो सिर्फ क्या होता है कि बहुत हलकी रहती है कभी बहुत जादे हो जाती है जैसे कभी कभी तो सिर्फ स्पीड से कैसे उड़ दी है क्या करता है कि अब ब्लोइंग वे स्मोक और फाइंड सुछ तो इतनी हलकी होती है कि वह सिर्फ आसपस की धूल वगार अगर आके लिए जाती है ठीक है तो थोड़ा क्लियर हो जाता है मौसम कभी कभी धूल लेकर आजाती है इसमें आपको चला आफ़ी मुश्किल हो जाता है ड्रेपेंस कैसा आपका क्या है और क्या मुवमेंट तीन तरिके से फिता हैं यह तीन टरीके कृपन कौन होती है जो east से बहती है simple सी बात है ठीक है अगर आपका यह क्या है आपकी प्रत्वी है यह आपका equator है अगर यह इस वाला एरिया है और यह वाला आपका west वाला एरिया है अगर कोई हवा ऐसे बहरी है तो आपको किसे west से बहरी है ठीक है अगर कोई हवा ऐसे बहरी है तो आपक स्कस्क्राइब, तो ये हो साथ ऐसे आती है। एसे पारिष नाव। होसान है, एक हवा इसे आती है। भारिष आती है। या कहति है यह से ऊफस्य सबस्त्रे करती है। तो यह होती है seasonal wind, जो आपके बारिश करती है, आपका मौसम बदलती है, ठीक है, और कुछ चलती है आपके local winds, जो कहीं दूर दराज से नहीं आई है, वो आपके areas में चलती है, जिसे northern plains में हमारा जो area है, जो north का plane है, वहाँ पर लू चलती है, गर्मियों में, ठीक है, कहते हैं वो sea breeze, जो land की तरफ से चलती है, वो land breeze, वो किस basis पे होता है, वो भी temperature के वज़े से ही होता है, ठीक है, इस chapter में शायद आपको यह मतलब like, समझाया नहीं रखा है, बट सिंपल सी बात है, अगर आप देखो कि जो land होती है, जल्दी गरम होता है, जल्दी ठंड़ होता है, प इसे movement होगा, जो land से movement हो रहा है, वो land breeze, ठीक है, और रात क्या होता है, उल्टा होता है, वो sea breeze चलती है, इसलिए जो रात का मौसम होता है, वो आपको ठंड़ा व्योता है, समुदर किनारे, यो कि समुदर से फिर थंड़ी waves यहां आती है, ठीक है, वो आप अलग से पढ़ो लो प्रेशर बन गया, अब हमने देखा था, हाई प्रेशर से लो प्रेशर के जरफ क्या जाती है, winds जाती है, तो यहां पर हाई प्रेशर है, हाई प्रेशर, comparatively, ठीक है, तो क्या होगा, हाई प्रेशर से लो प्रेशर जा रही है, winds, यहां देखो, वैसे इतना जादा जान ठीके उसी तरफ का नाम आपको देदिया आप देखो साइक्लोन अभी साइक्लोन होता है काभी-गभी जो हवाई होते है Aretha में हुआ था जब साइकलोन आया था 17 और 18 अक्टूबर 1999 में कहां से बेव बंगाल से आया था आभी मैं पूरा मैप में समझाओंगे अच्छे से पांच डिस्ट्रिक को नों ने पूरा कवर किया था यानि कि पांच डिस्ट्रिक खराब हो गए जैसे सुपर का साइकलोन क्या हुआ था occurred on the 29th October 1999 that devastated large portion of the state like पहले हुआ 17-18 अक्टूबर को उसके बाद हुआ 29 अक्टूबर को यारि 2 हो आए किस-किस के हो जैसे विंड की mentorship जब विंड की हवाँ तेज ओ गई स्पीड तेज हो गई ठीक है रेंथ बारिष मी हो वह रहे थिया और ताईडल सर्ज भी हके जब लेंग अपने साथ बहार ले जाएंगी Falls देखो स्पीड कितनी थी 260 किलोमीटर पर एक घंटे में 260 किलोमीटर की स्पीड पर आप जा रहे हो 36 घंटों तक यह हवाएं चल रही है तो बता आपने साथ कितनी सारी चीज़ां उखाड ले जाएंगे तो सारे पेड़ उखाड दिये गए कच्छे हाउस उखड गए सारी इंडस्ट्रियल जो जगे थी सारी इंडस्ट्रिस बनी वी थी सब खताम हो गया पावर सप्लाय टेलीकॉम यहनगी टेलीफोन लाइन साब अगयरा कट गई बहुत तेस बारी शोरी थी तीन दिन तक कंटीनिस बारी शोरी थी सारा जो आपका उड़ी सा है वो फ्लड में हो गया था बाड़ा गई थी वहापर ठीक है क्योंकि बारी शुला गातार हो ले थी सब जीसे बरबाद भी हो जगी थी तो कोई पानी रोकने वाले सिस्टम न साथ से दस मीटर हाए जाएंगे तो देखो कितना उचलेंगे फिर वो ऐसे करते करते जो वहां पर जितनी भी खेती वगेरा थी पैड़ी के क्रॉप्स की वह सब बरबाद हो गई वहां के लोग सब सब कुछ खतम हो गई यह देखो यह आपके फोटो दिखा रखा है अब हुआ कैसे था यह स्टार्ट हुआ था गल्फ ऑफ थाइलेंड से गल्फ ऑफ थाइलेंड में डिप्रेशन बना यानिकि एक तरह से इतनी फोर्स लगी कि समुंदर में हवाई चलने लगी बहुत तेस तेस फिर उसके बाद पोर्ट ब्लेयर के पास लाइक यह स्टार्ट ठीक है इसके अलावा और कौन किसी सिटीज को ने अफेक्ट करा भुवनेश्वर और कटक कितने इंपॉर्टन सिटीज है आपने इसका नाम भी सुना गए भुवनेश्वर बहुत मत्ले महा की राजधानी है ठीक है वहां तक को अफेक्ट कर दिया गया 28 कोस्टल टाउंस क खतम कर दिया गया 13 मिलियन पीपल इससे एफेक्ट हुए 13 मिलियन पीपल जिनकी जिनकी जिन्दगी चली गई लाइफ स्टो गया इनकी जीवन जिससे जीते थे जीते थे जमीन पर खिती करके वह सब खतम हो गया पैड़ी की ग्रॉफ वेजिटेबल फूट जितने भी वह आप कुछ नहीं जाते जो गया जाते जो मैंगरो फोरेस्ट थे में बहुत जाना जाता है ठीक है वह सब खतम होगे चलो एक बार माप में देख लेते हैं तो आपका थाइलेंड और फॉफ थाइलेंड और यहां से अवा जाती है प्ट ब्लेयर के पास को जाती हैं उसक यहां इस साइड को मुवमेंट हो रहा है इसलिए नॉर्थ वेस्ट का इसे हो रहा है यहां देख लेटें हैं किसे किसे अफेक करा देखो यह आप कटक को इन्होंने बहुत अच्छे से मतलब बुरी तरह लगी हैं किसे जो चीजे थी इस अफेक करी थी यह पूरे में हैं बश्चता है जो कि शफचे लेक हैं फीजे हे बटे कारी को बता है बताए कें तरह पानी वर्थ वेतर बनता है सिर्क उॉर्थ से लेग पोरे बनता है जमूल वह बंता है था कि भ historic schönde घ słuटिब के वाक विचम्ट्र बनता है ओस्से मौशर होता है मौइस्टर क्या होता है हवा में कितना पानी है प्रेजेंट है जितना मौइस्टर है हवा में उस से नमय नम्मी तदस या कब बहुत जता है कि आप कवरेंवर हो से मौसव में यृbell हो जाते है ठीक है तो क्या होता है कि पानी में जो आपका हवा है हवा में पानी की बुने बहुत जादे हो जाती है वह वाला मौसम होता है ठीक है जैसे ही full of water vapor होता है humid रहे हैं बने कि अभ़ता व्णादी जयाती है तो बादे से जाधा जाती हुआटी आह एकथ अचिज गया जाती है अब useful फॉरियल कप्ड़े नहीं सुखते क्यों क्योंकि हुआ जो हमारा वाटर है धुर्यहें बहुत जादा एंज प voter तो तेवल आपको फील होगा और जल्दे से सूखेगा नी ठीक है लेकिन दूसरे साइड में तेमपरेचर और और जादे बढ़ जादे बढ़ जाएगा तो धरी दीरे वाटर वेपर उपर राइस करेंगी राइस होते होते धरी दीरे कूलिंग होने शुरू होगी यह ठीक है जैसे उनकी पानी पूद मिलने लगेंगी जैसे ही क्लाउट बनेगे उसके बाद क्लाउट बनेंगी बहुत ज्यादे पानी होने के बाद जब स्युन को बदार जाएगे पानी के फ्याच प्रोसेस कवरें आप पानी मूलीकी चाहिते ऑफ पानी प्रोसेस और प्रोसेस चल रहा है कि आप का जो पानी और गया हो ठीन पानी चाहरए असब का होगी आपके कपड़ी यह पूरी तरह मदल जाएगी जल दो हवा के साथ मिहाता है अभी तो सबस्माइन के बादट बनाव जैसर बनाती जैसे प्रेशर के permitir इसदिन के प्रशिक गड़ा हो गया इस भी यह जा कर दो कि गड़ा है कि मालनो आपका इस्हेड मैं इसके अंदर से क्या निकला है प्रेसिपिटेशन होता है अर्थ पर लिक्विड फॉम में उसे ही आप क्या गहते हूँ जितना ग्राउण वॉटर है चुम्स फ्रों रेंवॉटर जितना भी आपका जमीन के पानी है वो रेंवॉटर से ही आता है तो जैसे ही हुआ बारिश वग्यारा होती है और इस वाले पहाड पे कुछ नहींड लग रहे हैं सहगा है, तो, पानी बहेगा है तो जड़े हैं वो पीती रहेंगी, नीचे बहुत कम पानी रहेगा, यहां पर क्या होगा, जब कुछ नहीं है तो फैल कर नहीं चाहेगा, इसलिए बाड़ाती है कभी-कभी, क्योंकि हम पेड क्या करते हैं काटें लगे हैं, ठीक है, अब तीन तरह के आपके रेइनफोल होती है, कैसे, एक तो कन्वेक्शनल, एक क्या है, और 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 आप साइक्लोनिक रेइन फॉल कैसी होती है, साइक्लोनिक रेइन फॉल जो एक तरह से क्या है जैसे आपका हवा चलती है उस अकोर्डिंग होता है कि वाम हेर मुझु गरह में हवा ती उपड़ गई हवा अपने साथ मौइस्टर लेके जाती है उपड़ जैसे तो फंड़ बादल बन जाने है क्योंकि जैसे वो अपर जा रही है तो कुछ वो बूंदे खटी हो जा रही है और उसे एक पहाड मिला इस पहाड ś saf कर डिया आप क्या होगा हुआ ही ठक Cathedral दिया तो क्या उग़ा तक्रा के आपको बता है बादर टक्रा कढई पड़ी गरम हुआ उप्पर गया बादल बनाया नीचे टपक गया ठीक है यह आपको कंवेक्शंण चल रहा है यह आपका क्या है वाम कि warm air उपर जा रही है, low pressure और high pressure बना रही है, कि उपर हो गया, high pressure नीचे हो गया, low pressure यह, ऐसे movement करके आ गई और बारिश हो गई, ठीक है, तो यह आपका चल रहा है, हमने rainfall के तीनों टाइप पढ़ लिए, आप क्या है, rainfall बहुत ज़ते important है, प्लांट्स के लिए भी, अनिमल्स के लिए भी, ठीक है, फ्रेश वाटर प्रोवाइड करवाता है, अगर rainfall काम होती है, तो वाटर की scarcity, वाटर की कम ही हो जाती है, अकाल पर जाता है, दूसरी तरफ, अगर यही पानी जाद हो जाए, तो बाड़ गया जाती है, ठीक है, तो देखा, वाटर कितना important और किस शेप, किस तरह से है, अब क्या है, प्रेसिपिटेशन तीन तरह से हो सकता है, और स्नू, स्लीट और हेल, अब यह क्या होता है, स्नू, तो क्या है, जो बरफ होती है, आप कहते हैं, बरफ गिर रही है, बरफ गिरती है, तो थोड़ी मनला एक थोड़ी सौफ्ट और क्रेंची से उसमें होती है तो क्या होता है थोड़ी बुर्बुरी सी होती है और वो गिरती है नीचे वो स्नौ होती है स्लीट और हेल आपके एक तरह से बिलकुल बरफ के टुकड़े ही होते हैं जो आपके ओले आप जहने कहते हो वो तो होती है हेल स्लीट क्या होता है स्लीट भी एक तरह के ओले ही होते हैं लेकिन स्लीट क्या होता है कभी वो बारिश की बुंदों की तरह उखती है बन जाएग तो अब और नीचा में आ चाहिए सो आपको इस अरट्बासÕर आइस अर मांटें पे元 के अगो के तो अब एक्साईस तोदा दिविजों हो जाएगा हमारा अब वो कहे रहा एट्मोसफेर क्या होता है एट्मोसफेर एक ब्लैंकिट है अर्थ के चारो तरफ जो कि अर्थ की टेंपरेजर को क्या करती है नॉर्मल लगती है दो गैसिस जो बहुत जादा है नाइट्रोजन और अक्सिजन आपको पता है ठीक है कौन सी गैस क्रेट करती है ग्रीनाओस इफेक्ट अट्मोसफेर में सियो टू करती है आपको पता है वही करमी लेती है वैधर क्या होता है डे टू डे चेंज वैधर क्या तो डे टू डे चेंज अफ तेंपरेचर या फिर क्या तो हटना और कॉल्ड ने सब तीन ताइप उफ रेंफ और रेंफिल कॉन से है इंविक्षिनल है संट्राइजराद में और यह परेशर की ओ प्रेशर लगा रही है अर्थ सर्फेस पर डट इस लोण इससे अडर प्रेशर ठीक है अब इन में से कौन सा है कि which of the following gases protect us from harmful sun rays sun rays से कौन बचाते है harmful ozone layer बचाती है हमने पढ़ा था ठीक है most important layer कौन से atmosphere की troposphere thermosphere या mesosphere अब देखो हमारे recent में हमारी पास में क्या troposphere तो अपने पास बालों से ज्यादा प्यार होता है तो हमें उसे troposphere टिक कर सकते हैं वैसे important तो सारी है thermosphere में क्या होता है कि थोड़ी घर्मी जादा है तो हमें कोई direct नहीं है उसकी mesosphere में उल्कापिंडा के जल जाते है important तो वह भी होड़ना तो अर्थ के हिस्सु पर गिर जाएंगे उल्कापिंड लेकिन most important सबसे ज्यादा इन में से troposphere के सकते हैं क्योंकि पूरी हवा मौसम चेंज वगएरा यहीं पर होते हैं ठीक है आप क्या है कौन सी atmosphere की layer है which of the falling layer of the atmosphere is free from cloud कि उसमें clouds नहीं है आपको पता इस stratosphere है क्योंकि हमने इसी में इसी में इस पेशल गुन पढ़ा था कि aeroplane यह पर उड़ते है क्यों ट्रॉपेस्फेर में तो मौसम वगएरा होता है बारिश वगएरा सारी इस पर ही होती है जैसे हम बढ़ते रहते है उपर ऐंट्मसफेर में प्रेशर कम होता है जया होता है जियसे हम यह बढ़ते है हम क्या पथा आप्र बढ़ते है वह आपको चैकल कोई हो ठीक है अब when precipitation comes down to the earth in the liquid form liquid form में अगर कुछ बरस रहा है precipitation हो रहा है उपर से कुछ गर रहा है तो क्या कहते हो आप उसे rain कहते हो ठीक है snow क्यों नहीं कहा क्योंकि snow bill को liquid नहीं होता थोड़ा सा solid form होती हलकी बहुत उसकी माल कटार है अपको क्या करना है मैच करना है कौन सा क्या है trade Winds आपके क्या है seasonal है या क्या है permanent Winds होती है वैसे आप लूग क्या है आपकी local wind होती है हमने भी पढ़ा था monsoon क्या मॉंसून से बारिश होता है तो आपके seasonal wind है wind क्या होती है ? विंड क्या होती है सिंपल सी बात है horizontal movement of air या फिर movement of air होता तो भी यहीं लगाते ठीक है तो आपके चारू ठीक है incoming solar energy यह आपका extra point दे रखाता है यह आपको टिक नहीं करना है कहीं पर भी किसी नीड के नहीं है अब क्या है आपको reason देनी है वेट क्लोग्स टेक longer time to dry on a humid day अगर कोई उमस्से भरा दिने हो humid day है तो उस time में आपके कपड़े क्यों नहीं सुकते हैं बहुत नंबर टाइम क्यों लेते हैं आप बताओगे humid day है मुझा humidity जाद है यानकि हवा में जो water के water vapors है वह बहुत जाद है water vapors जाद हो जादे है तो ह हलोगा disappointing कि अपbourब कर पानी कि पून्दों अब्रण अब्सवर्ब करिये जब एट्पयर के मानेकि कैपेशिट्य नहीं हो थी तो जिए होती है तो क्या थी है कपड़े होता है सूरज कि रोशनी पढ़िए तो इसका जो पानी है वो हवा में तो चला जाता है अब हवा तो लेने से मना कर रहे हैं अब जो हवा लेने से मना कर देंगे तो क्या आजाएगा पानी वापस इसमें आ जाएगा तो इस वज़े से क्या है आपकी कपड़े नहीं सुखते हैं जिस पॉइंट पर सीधि पड़ती है आपने उसे एकोईटर का नाम दिया था ठीक है पोल्स पे slant high जाती है slant High क्या जाती है इसलिए क्या इन्सुरजीशन भी उसमें कम है इसलिए वह तरीक्रीश हो जाता है जैसे एकवेटर से पोल्स की तरफ जाते हैं due to the position of sun and earth कि वहाँ पर सुरज की रोशनी डिरेक्ट आती है और वहाँ सुरज की रोशनी कम आती है इसी के साथ आपका chapter complete होता है हमने पूरा इसमें बहुत अच्छे से बढ़ा कि आपका atmosphere किस किस तरीके से बना है क्या क्या gases है उसके अंदर ठीके बारिश कैसे होती है तुफान कैसे आते हैं और हवा कैसे चलती है कौन-कौन सी लेयर है weather क्या होता है, climate क्या होता है, temperature क्या है air pressure क्या है, ठीके कैसे बारिश होई कैसे बार आई या फिर यह सारी चीजे इसके साथ कोई भी queries हो तो आप पूछ सकते हैं